तीसरी ट्रिक हमें ये सिखा रही है कि इंग्लिश की लाइन में ध्यान से देखना, एग्जामिनर ने A Number of लिखा है या The Number of लिखा है। फर्क ये पड़ता है बेटा, A Number of का मतलब होता है बहुत सारे और The Number of का मतलब होता है कईयों में से एक। तो बेसिकली जहां भी A Number of आएगा, सब्जेक्ट भी प्लूरल और वर्ब भी प्लूरल, और जहां पे The Number of आएगा, सब्जेक्ट प्लूरल और वर्ब, क्योंकि मैंने इन दोनों का मतलब क्या बताया, A Number of मैंने कहा कई सारे और The Number of में मैंने कहा कईयों में से कोई एक। तो जहां पे भी The Number of दिखेगा, हम सब्जेक्ट को प्लूरल रखेंगे और वर्ब को सिंगुलर। जैसे कि मैंने कहा The Number of students are interested in English, The Number of students are interested in, क्या गलती कर रही हूं? The Number of देखते ही बच्चे को चेक करना है, सब्जेक्ट प्लूरल होना चाहिए, है, वर्ब सिंगुलर होनी चाहिए, नहीं है। तो एग्जाम में तुम इस आर को क्या बना के आओगे और तुम्हें पेपर में नंबर मिल जाएंगे। इस तरीके से क्वेश्चन करना है The Number of का। अब मैंने यहां तो इज लगा दिया बेटा, और इधर मैं फ्रेज ही बदल दूं तो क्या करोगे तुम सब? क्योंकि A Number of अपने सब्जेक्ट को भी प्लूरल रखता है और वर्ब को भी।